यहाँ मैं ही नहीं, लगभग कह लीजिए कि O B C S T O B C S T S C सब यहाँ लगभग लगभग मेरे लगता है, देखा तो नहीं हूँ, क्लियर नहीं बता सकता, लेकिन लगभग लगभग मेरे गाँव में किसी का शायद डेढ़ साल में नौकरी लगा हो। बेरोज़गार तो पढ़े लिखे जो हैं सब लगभग लगभग सब हैं, लगभग दो ही परसेंट होंगे जो रोज़गार में होंगे। मेरा नाम बबलू कुमार निषाद है, मैं पॉलिटेक्निक किया हूँ बलिया से। मेरा गांव मैरीटार में है। हमने पॉलिटेक्निक किए हुए हमारे डेढ़ साल हो गए।
तो नौकरी क्यों नहीं मिली आपको?
नौकरी नौकरी तो वैकेंसी आती नहीं है, नौकरी कहाँ से लगेगी। पेपर देते हैं तो पता लगता है कि रिजल्ट में फेल हैं। यहाँ मैं ही नहीं, लगभग कह लीजिए कि O B C S T O B C S T S C सब यहाँ लगभग लगभग मेरे लगता है, देखा तो नहीं हूँ, क्लियर नहीं बता सकता, लेकिन लगभग लगभग मेरे गांव में किसी का शायद डेढ़ साल में नौकरी लगा हो। बेरोज़गार तो पढ़े लिखे जो हैं सब लगभग लगभग सब हैं, लगभग दो ही परसेंट होंगे जो रोज़गार में होंगे, बाकी कह लीजिए तो सब बेरोज़गार हैं। हाँ, अंठानवे परसेंट। जनसंख्या के दृष्टि से देखा जाए तो यहाँ दस हज़ार से लगभग एबव जनसंख्या है।
गांव की।
पढ़े लिखे बच्चे यहाँ होंगे बी ए एम ए कम से कम कम से कम हो जाएंगे, माने पाँच सौ एक हज़ार से कम नहीं है। अब यही तो सरकार जानती है कि हम लोग क्यों नौकरी नहीं मिल रही है। पेपर देते हैं तो पता लगता है कि आप फेल हो, इंटरव्यू में जाओ तो वहाँ छट जाते हैं, मेडिकल में जाओ तो वहाँ छट जाते हैं, कहीं ना कहीं हमें मतलब कहीं ना कहीं वहाँ तक पहुँचते पहुँचते छाँट दिया जाता है। मैं कहता हूँ कि मतलब नौकरी लगते लगते हम क्या होते हैं कि छट जाते हैं, हम लोग की स्थिति यही आती है। ये जो आरक्षण सर है ना, ये तो सरकार ही जानती है, जो हम लोग का आरक्षण मिला है उसका फ़ायदा हम लोग को कुछ नहीं मिल रहा है। नौकरी अगर आरक्षण से लग, लगना होता तो जो ये बच्चे सब बेरोज़गार हैं, बेरोज़गार नहीं होते। इस तरह से सब बच्चे पढ़े, उसी तरह से हमने सबने पढ़ा, उसी तरह से पेपर भी सबका मतलब सेम कह लीजिए। हमें किसी चीज़ का आरक्षण नहीं मिला है। हम पढ़े जैसे बच्चे वो भी पढ़ते थे, हम भी पढ़े, हमारे माँ बाप गरीब होकर भी किसी तरह से, अब ये मत पूछिए कि आप पॉलिटेक्निक किए हैं तो आपके माँ बाप ज़रूर कुछ करते होंगे। इतना गरीब, इतना गरीब कि मतलब उसकी कोई सीमा नहीं है, कर्ज काट काट के हमारे माँ बाप पढ़ाए। अब इसका क्या मतलब है कि सरकार क्या जानती है कि तुम कैसे कहाँ तक पहुँचे हो। काम वो लोग करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, वो मजदूरी करते हैं जैसे भी वो लोग, उनकी उम्र मतलब यही कह लीजिए कि साठ पार हो गया है, फिर भी वो लोग काम किसी तरह से मतलब कह लीजिए किसी तरह से जीवन जी रहे हैं और जिला भी रहे हैं।
ये हमारे, मैं तो ये कहता हूँ कि मेरे पूरे यूपी का यही हाल नहीं है। मेरे हिसाब से, मैंने तो घूमा तो नहीं हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से लगता है कि पूरे भारत का ये हाल होगा जो मेरी तरह बच्चे पढ़ के अब बेरोज़गार घूमते होंगे। और जब हम लोग को नौकरी नहीं लगती तो जीवन क्या होता है अब तब समझ में आता है। उस समय हमारी ज़िंदगी एक एकदम कह लीजिए कि एकदम नर्क के समान बन जाती है, नर्क नर्क के समान हमारी ज़िंदगी हो जाती है। हम मेहनत इतना करते हैं फिर भी हम लोगों को मतलब कह लीजिए कि उसका जो बेनिफिट है, जो फ़ायदा है, जो रिजल्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। और हम लोग लास्ट में नर्वस होकर घर बैठ जाते हैं। काम रहेगा तब न मिलेगा कहीं। आज प्राइवेट काम के लिए भी जाओ तो कहते हैं कि ये करो वो करो, बारह घंटा चौदह घंटा कंपनियों में काम खटवाते हैं और पगार थोड़ा सा इतना दे देंगे कि आपका परिवार भी सही से चल नहीं पाएगा। कि सरकार को इस पर अच्छी तरह से सोचना चाहिए कि कैसे जब बच्चे पढ़ रहे हैं तो रोज़गार पाएँ। हमारे देश में रोज़गारी की इतनी मतलब कमी है कि उसकी कोई सीमा नहीं है। रोज़गार हमें अगर मिले तो देश आगे बढ़ेगा, रोज़गार मिलेगा तो हमारी सोच जो है बदलेगी। जब क्या होता है कि जब हम लोग सीमा पार मतलब किसी तरह से पढ़ लेते हैं तो हमें काम नहीं मिल पाता है, तो हम लोग कुछ भी करने को मतलब कुछ भी कह लीजिए, कुछ भी करने को विवश हो जाते हैं। और उस समय उस समय हम लोग को ये भी पता नहीं होता कि क्या सही है क्या गलत है, कुछ भी कर देते हैं। अगर हमें रोज़गार मिलता, हमारा पेट भरता, हमारे बच्चों का पेट भरता, तो हम सही कार्य करते, अपने मस्तिष्क को जो है सही कार्यों में लगाते ताकि देश उससे आगे बढ़ता। है।
बहुत काम की बातें कर रहे थे, थोड़ा लंबा गया है बातचीत इनकी, लेकिन अगर आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई इनको देश का युवा होना चाहिए जिसको फिक्र है अपने काम की, अपने रोजगार की, परिवार की और देश को सही अपनी ऊर्जा देने की। लेकिन ऐसे ऊर्जावान लोगों को सरकारें नहीं पूछ रही हैं, वह किन्हीं और योजनाओं में लगी हैं, वह लगातार किसानों पर मार कर रही हैं, मजदूरों को मार कर मार कर रही हैं और वह नए रास्ते निकाल रही हैं। आप सब जानते हैं कि जनज्वार का खर्च आपके जनसहयोग की बदौलत चलता है। आप भी जनसहयोग में शामिल हों और आज़ाद और स्वतंत्र पत्रकारिता को बनाए रखने के हमारे इस महाअभियान में शामिल हों। हमें इंतजार रहेगा आपके सहयोग का, क्योंकि आपका सहयोग ही हमारी मजबूती का सबसे ताकतवर रास्ता है। धन्यवाद साथियों। जनज्वार, जनता की मीडिया।